नमस्कार दुष्टी आईएस के एडिटोरियल अनलेसिस में आपका स्वागत है मेरा नाम है नील आज का संपाद किये इंडियन एक्स्प्रेस अखवार से लिखा है एमार शरन साहब ने जो की एक किताब लास्ट अमंग एकोल्स के लेखक है और असिस्टेंट प्रोफेसर भ लिकर बैन जो शराब बंदी है जो लगतार चर्चा में रहती है खास तोर पर तब से जबसे बिहार में इसे लागू किया था इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा इस पर ये संपात किये है जब हम शराब की बात करते हैं और इसे दुनिया के अलग-अलग सभिताओं के की में डाल कर देखते हैं तो देखते हैं कि इसको लेकर भी दो धड़े रहे हैं एक धड़ा वो भी रहा है जिसने इसको रूपक के बतौर इस्तमाल किया जैसे हरिवंश राय बच्चन सहाब की एक बहु प्रतिष्ठित चर्चित कभिता का अंश है कि हिंदू मुस्लिम हैं दो एक मगर उनका प्याला एक मगर उनका मदिरा ले जहां शराब मिलती है मदिरा यानि शराब एक मगर उनका मदिरा ले एक मगर उनकी हाला दोनों रहते एक नजब तक मंदिर मस्जिद जाते बैर कराते मंदिर मस्जिद मेल कराते मधुशाला तो एक वो परंपरा रही है जो रूपक के तौर पर इस्तमाल कर रही है शराप को और उसकी सामाजिक सच्चाईयों को भी बता रही है या उसके खिस्से को बता रही है कि वहाँ पर सब लोग आकर एक हो जाते हैं तमाम दूसरे शायरों ने भी इस पर बात की है मिर्जा जौक जो की गालिब के कंटेंप्ररी थे उनके प्रतिद्वंदी थे उन्होंने कहा था कि हम तो जौक तो मदरसे के बिगडे हुए है मुला उनको मैं खाने लाओ तो सबर जाएंगे तो ऐसी भी बात कही जाती थी लेकिन ये एक किस्सा है एक तरफ है एक पक्ष है दूसरे तरफ स्याह सच्चाईयां भी हैं शराब की स्याह सामाजिक सच्चाईयां जिसने घरों को तोड़ने में भूमिका निभाई है बच्चों को उनके पिताओं के प्रेम से दूर रखने में भूमिका निभाई है लोगों को जल्दी काल के गाल में समा जाने में भूमिका निभाई है तो जब हम ये दोनों भूमिकाओं को देखते हैं और इसके बाद आधुनिक काल में तो शराब के साथ कई सारी चीज़े जुड़ जाती हैं, सरकारों की आये का एक प्रमुक्स्त्रोथ भी है, तो दूसरी तरफ क्राइम के लिए बड़े हद तक जिम्मदार शराब को माना जाता रहा है, तो ये सारी बातें इस बहस में अच्छा है, बिंदुवार चर्चा के साथ ही संपात के शुरू करते हैं, शुरू कहां से होता है संपात की है, कि 1947 में जब समिधान सभा की बहसें चल रही थी, तो शराब बंधी भी वो मुद्दा थी, जहां पर ये, जिस मुद्दे पर ये बहस हुई, और भी एच खाड रेकर सहाब, जो की बंबे से आते थे, बंबे स्टेट से आते थे, वहां से आने वाले इंडिपेंडेंट मेंबर थे, उन्होंने शराब बंधी की तीन ग्राउंड्स पर मुखालफत की, कहा की नहीं लागू होनी चाहिए, शराब बंधी क्या थे वो तीन मुद्दे, पहल कि प्रोहिबिशन, आम भाशा में इसका शब्द होता है, शराब बंधी के लिए ही इसको इस्तमाल किया जाता है, वैसे प्रोहिबिशन का मतलब होता है, रोकना, लेकिन अगर केवल प्रोहिबिशन लिखा है, इसका मतलब शराब को रोकना, कानूनी हलकों में इसको माना ज जाए लेकिन अगर उसका enforcement उस order का enforcement मुश्किल है या असंभव है तो सरकार उस order को पास ही नहीं करेगी क्योंकि सरकार का इकबाल एक चीज है वो इकबाल बुलंद कैसे होता है कि सरकार जिन कानूनों को लागू करती है उनको enforce करा पाती है तभी सरकार का इकबाल बुलंद होता है या जिसको हम कानूनी भाशा में कहते हैं rule of law establish होता है कब establish होता है जब law enforce भी किया जा सके शराबंदी को लेकर कारडेकर सहाब का कहना था कि इसको enforce करना ही बहुत मुश्किल है इसको रोकने के लिए बहुत तरकारी अमला लग जाएगा बहुत पैसा खर्च होगा इतना हम वहन नहीं कर पाएंगे दूसरा कि जो थोड़ा बहुत limited enforcement होगा भी उससे हमारी जो कानूनी सनरचना है खास तोर पर जेले हैं, कोट हैं, यह भर जाएंगी बॉटल जो है उसका जो नेक होता है उसमें कुछ फस जाए तो बॉटल के न इस पार कुछ आ सकता है न उस पार तो अब ये bottle neck बन जाएगा कानूनी प्रक्रिया पूरी तरीके से जाम हो जाएगा और तीसरा revenue loss सरकारों को इससे जो आमधनी होती है या हो सकती है वो आमधनी भी नहीं होगी क्योंकि शराब जिसको पीनी है उसमें से कुछ लोग तो उसको पीते ही रहेंगे इस पर हम आगे आएंगे भी लेकिन उस पीने से जो सरकार को आमधनी होनी थी सरकार उसका उप्योग तमाम जनहित के कार्दियों के लिए या शराब बंदी के लिए शराब की रोखधाम के लिए कर सकती थी वो भी नहीं कर पाएगी तो revenue loss होका ये तीन कारण गिनाए गए constituent assembly में संपाद की आगे कहता है कि खार डेकर सहब अगर बिहार के experiment को देखते बिहार में 2016 में जब शराब मंदी लागू की गई उसको देखते तो क्या कहते इस अंपादक जब खुद मुजफर पुर के गावों में घुमे तो सर्प्राइज हुए कि शुरुवात में ये policy कितने अच्छे से implement हुई थी कैसे जो शाम की अड़े थे जहाँ पर दिन बढ़ के दिहारी मजदूर जमा हुआ करते थे वो अड़े अब खाली दिख रहे थे पूछने पर मालूम हुआ थे कि कात पर मालूम हुआ कि वो लोग अपने घरों में जाते हैं जो रोज के पियककर थे जिनको आम भाशा में पियककर कहा जाता है शायद उन्होंने अपने रास्ते बदल लिये थे महिलाओं का कहना था कि उनके पत्री सुधर गए हैं संपाद के कहता है शान्त हो गए हैं दोस्तों ने चो इनके संपादक के दोस्त थे उन्होंने कहा कि पटना तक में शराब को खोजना असंभव जैसा हो गया है यानि कि समपादक को लगा कि खायडेकर महोद है जो समविधान सभा में बात कह रहे थे उसमें कुछ खास वजन शायद नहीं था लेकिन जैसे जैसे साल बीते 2016 के बाद 17, 18, 19, 20, 21, 22 आते आते इस्थितियां थोड़ी स्याह रुख लेने लगी स्याह रुख अक्तियार करने लगी वो मजदूर जो अड़ों में गायब गुआ करते थे अब वो कुछ ऐसी जगों पर जाने लगे जो शराब के सरकारी अड़े तो नहीं थे लेकिन कुछ प्राइवेट जगें थी जहां पर बेहद लो क्वालिटी की इल्लीगल शराब मिला करती थी जिस जगे पे उन्होंने रिसर्च की संपादक महोदे ने उन्होंने पाया कि शराब महेंगी भी हो गई है और उसकी क्वालिटी भी बहुत खराब हो गई है और वो सब लोग जो शराब पीते थे उनके घरों के लोग अब एक डर के वातावरण में अपना जीवन गुजा रहें हैं इसके अलावा जो लोग शराब बना रहे थे उनकी कहानिया आम होने लगी जल्दी ही ये रिपोर्ट्स भी आने लगी कि अखवारों में रिपोर्ट्स आने लगी कि कैसे बड़े इस्तर पर गिरफतारियां हो रही हैं और कई बड़े बड़े लोग जिसमें पु पुलिस के गोदामों से गायब हो गई और कहा गया पुलिस रिपोर्ट्स में आया खबरों में मजाक भी उड़ा कि चूहों ने शराब पी ली कितनी शराब पी ली 9 लाक लीटर शराब बिहार के चूहे पी गए उसके बाद और खतरनाक खबरे आने लगी बॉर्डरिंग डि जा रहा है क्योंकि उनकी जाँच नहीं होती है या अल्कोहल के शराब के जो सब्सिट्यूट हैं कुछ ड्रग हैं सस्ते ड्रग हैं सस्ते नशे हैं उनमें उनकी जो यूज है उनका जो इस्तिमाल है वो युवाओं में बढ़तना देखा गया ऐसे में संपात की आगे बढ कहता है कि एनफोर्समेंट इस व्यवस्था को लागू करने की व्यवस्था धीर धीरे चर्मराई है लेकिन शराब आज भी इतनी जादा उपलब्द नहीं है और इसका सबसे बड़ा असर देखने को मिला है डोमेस्टिक वाइलेंस पर अच्छाई की बात हो रही है डोमेस पेपर यह भी कहता है कि जारखंड के मुकाबले प्रॉपर्टी क्राइब और दूसरे वाइलेंट क्राइम में बिहार में कमी देखने को मिली जारखंड से तुलना इसलिए क्यों कि जारखंड बिहार से कटकर बना था और एक हद तक आर्थिक सामाजिक समानता बिहार और अधिक है, तो यह कमी भी देखने को मिली, crime में कमी देखने को मिली, violent crime में कमी देखने को मिली, घरेलू हिंसा में कमी देखने को मिली खारडेकर के बिंदू की बात हो रही ये खारडेकर साहब ने कहा था कि क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं उन समस्याओं के जग है ये नहीं सोचा था कि फायदे भी क्या-क्या हो सकते हैं फाइदे की बात हुई, हाला कि खार डिकर सहाब ने कहा था कि revenue का loss होगा, वो loss हो रहा है, tax revenue 3100 करोण आया था 2014-15 में, जो शराब पर tax लगने से आया था, और बिहार के state GDP का एक प्रतिशत आबकारी कर या शराब पर लगने वाले tax से आया था, यानि कि एक तरीके से देखें तो 2019-2020 का जो बिहार का housing budget है, गरीबों को घर प्रदान करने का जो पूरा budget है, वो पूरा पैसा केवल शराब के कर से आ सकता था, लेकिन संपात की आगे बढ़ता है, कहता है कि देखिए, इन आकड़ों को देखेंगे तो लगेगा कि बहुत में बिहार का हिस्सा है, या central की तरफ से बिहार को जो grant मिलती है, फिर 70% तो वहीं आता है, और इन आकड़ों को अगर ध्यान में रखें, तो alcohol से जो बिहार सरकार को पैसा आता था, तो जो total revenue receipt है, total revenue जो बिहार सरकार के पास आ रहा है, उसमें से 1 रुपय में 5 पैसा शराब से आता था मात, तो revenue loss इतना बड़ा नहीं हुआ, बात हो रही थी, कारडेकर साहब ने कहा था, जेले भर जाएंगी, बिहार की जेले भरी नहीं है, ऐसा संपात किये कहता है, क्योंकि conviction rate शराब के कानून के अंदर बहुत कम है, इस पर भी बीच में बवाल हुआ था, क्यों जो conviction rate है, उसमें कमी देखने को मिली, और साथ ही सजाएं भी थोड़ी आसान की गई, conviction rate अल्रेडी बहुत कम है, और लेकिन, और नहां पर लेकिन शब्द महतपून है, कि लेकिन जो आम तोर पर पकले जाते हैं, conviction rate कम है, कम लोग जेलों में जा रहे हैं, लेकिन जो जेलों कुछ रुपियों के लिए कोई भी काम करने को तयार है, रोजगार के अफसर तलाशते हुए, तो कार डेकर के जो concerns थे, जो Constituent Assembly में, 1940 में कार डेकर साहब ने बोले थे, वो कुछ-कुछ सीमा तक सही साबित हुए हैं, कुछ-कुछ सीमा तक गलत साबित हुए हैं, लेकिन अलकोहल का consumption तो गिरा है, क्राइम पर इसके mixed result हुए हैं, जेले भरी तो नहीं है, लेकिन और revenue loss भी हुआ है, लेकिन बहुत जादा नहीं हुआ है, राज्ये की वित्तिय स्थिती इसकी वजह से चर्मरा नहीं गई है, लेकिन खार डेकर सहाब जो एक बिंदू की बात नहीं जाएंगी, जो हाल ही में जहरीली शराब पीने की वजह से बिहार में कुछ जगों पर बड़े इस्तर पर लोगों की मृत्य हुई, क्योंकि जहरीली शराब बहुत बुरा असर डालती है, जान लेवा साबित होती है, उस असर के या उस बात को खार डेकर सहाब नहीं सोच पाये थे, और कोई भी सरकारी पॉलिसी सफलता क्लेम नहीं कर सकती, जब तक कि वो प्रिवेंटिबल डेट्स के लिए जिम्मेदार बनती जा रही हो, ये एक महत्कून सबक है, जो पॉलिसी निर्माताओं को ध्यान में रखना चाहिए, तो बिहार के सामने सवाल है कि विक गल्प संपात किये, सुझाता है, पहले वो दूसरे विकल्पों की चर्चा करता है, कि एकॉनमिस्ट कहते हैं कि देखिए शराब को अविलेबल करा दीजे, अविलेबल नहीं कराएंगे, तो इस प्रकार की ट्रेजोडीज होने की संभावना हमेशा जाधा रहेगी, तो श देखिए टेक्स बहुत जाधा इसलिए हो सकता है, क्योंकि शराब की डिमांड जो है, वो इनिलास्टिक होती है, ऐसा नहीं है कि अगर इस पर जो टेक्स है, लेक्शरी गुड की तरह काम करती है, हम इसको सिन गुड कहते हैं, तो ये इनिलास्टिक माने जाते हैं, यानि इन पर आप टेक्स की सीमा बढ़ा सकते हैं, इनके खपत को कम करने के लिए, तो इस पर ध्यान देना चाहिए, अब ये भी ध्यान दीजिए कि अलकोहल जहां लीगल है, और उससे जुड़ा स्टिगमा अगर कम है, तो फिर खुद ही लोग जहरीली शराब पीने से होच ट्रेजडी जिसके हम कहते हैं, वो बिहार में कम से कम होगी, और क्योंकि टेक्स हाई रहेगा, तो कंजम्शन भी कम ही होगा, इसके अलावा रेविन्यू सरकार के पास कुछ ना कुछ आएंगे, पुलिस के ऊपर ये जुनाके बंदी की पूरी जिम्मेदारी इससे मे हो जाएगी, और हूच ट्रेजडी जो हो रही है, वो भी कम हो जाएगी, इसके अलावा ये समस्या जो है, ये समस्या इससे सॉल्व नहीं हो रही है, संपात की ये मानता है, लेकिन कम से कम हमने हर कारक पर, चाहे रेविन्यू का कारक हो, चाहे पुलिस का कारक हो, चाहे इस से होने वाली खूच ट्रेजडी में होने वाली मृत्यू का कारख पो इन सब में हम आज की स्थिती से बेथर स्थिती में पहुंच जाएगे तो आखरी सवाल है कि अगर इतना सब कुछ संपादक महवदय सोच पा रहे हैं तो कैं सरकार को ये सब नहीं मालूम संपादक महोदे कहते हैं देखिए सरकार को ये सब मालूम है लेकिन कुछ ऐसा है जो इस से जादा सरकार को मालूम है क्या है वो कि सरकार ये जानती है कि इस कदम को पिहार की आधी आबादी का समर्थन बहुत जादा हासिल है आधी आबार्दी यानी महिलाओं की आबादी संपादक महुदे कहते हैं कि वो मुदफरपुर में वहीं पर जहां तीन व्यक्ति जहरीली शराब पीने की चलते मारे गई थे, उनकी मृत्यू हो गई थी वहीं पर उन्होंने तीन महिलाओं से बात की उनसे पूछा कि शराब बंदी पर उनका क्या रुख है उन्होंने कहा शांदार कदम है शराब बंदी उनमें से एक ने कहा कहा कि इसके बाद पुरुष हमें पीटते नहीं है वो अपने काम पर समय पर जाते हैं और हमारे घरों में हमारे बच्चों के लिए जरूरतों के लिए पैसा बच्चता है तो ये एक सामाजिक सच्चाई है जिसको कई वो लोग जो शराब बंदी को केवल कानूनी नजर से देखते हैं या केवल वित्तिय नजर से देखते हैं इन बातों को अप्रीशियेट नहीं कर पाते तो ऐसे में संपात के कहता है कि देखिए ऐसे समय में जब दुनिया तमाम संकटों से गुजर रही है तमाम तरह के कौन में क्राइसिस आ रहे हैं ऐसे में महिलाओं के लिए या एविन परिवारों के लिए घर की आर्थिक स्थिति घर की सामाजिक इस्थिति घर पर इस्थाइत्व सबसे महत्वपूर्ण है देर होम इस देर वर्ड रमिना टैगोर काई की एक प्रसिति कृती थी होम एंदी वर्ड घरे भेरे तो वो कहते हैं कि उनका घर ही उनका संसार है और उनको लगता है कि शराब बंदी ने इसमें एक भोमिका निभाई है उनके घर को उनके संसार को स्थाइत हो देने के लिए तो इस बात भी ध्यान रखा जाए नागरिकोगों के तौर पर सोचने वाले नागरिकों के तौर पर लोगों को इस पहलू को भी ध्यान में रखना चाहिए। तो संपात्किये ने Constituent Assembly की Debates के बारे में बताया, उसके बाद बिहार में जो ए प्रोहिबिशन लगा, उसकी सामाजिक सचाईयों को बताया, उसके फाइदे गिनाए, उसके नुकसान गिनाए, आगे की रहा बताई, और एक ऐसी सामाजिक सचाई, जिससे कई लोग मूँ चुरा लेते हैं, या उस पर ध्यान नहीं देते, आधियावादी की सचाई उसको भी बताया, तो ये थाज का संपात के, मिलते हैं एक नए संपात के के साथ, तब तक के लिए नमस्कार. झाल